नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक प्यारी सी पोएम को जिसका नाम है The broken wing और इसको Sarojini Naidu ने लिखा था। अब इस पोएम को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ ऐसे पॉइंट्स बताना चाहूँगा जो आपको आपके एग्जाम में हेल्प करेंगे, जिन्हें आप लोगों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जितना ज़रूरी आप लोगों को इस पोएम का टेक्स्ट पढ़ना है, इतना ही ज़रूरी उन पॉइंट्स को याद रखना भी है, क्योंकि आपसे एग्जाम में इस तरह की इन्फॉर्मेशन पूछ ली जाती है। जैसे कि जो Sarojini Naidu थी उनका जन्म 13 फरवरी 1879 को हुआ था और कहाँ पर हुआ था? हैदराबाद में हुआ था। तो ये चीज़ आपसे पूछ ली जाती है कि Sarojini Naidu का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था। ये ये चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। साथ ही इनका स्क्रीनशॉट आप लोग बाद में ले लेना, क्योंकि कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को भूलना ही नहीं है। अगला पॉइंट है, जो Sarojini Naidu की डेथ हुई थी वो सेकेंड मार्च 1949 को हुई थी, लखनऊ में हुई थी, उत्तर प्रदेश के। ठीक है, तो लखनऊ जो है उत्तर प्रदेश की राजधानी है। तब वहां पर 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास में Sarojini Naidu की डेथ हुई थी। एक क्वेश्चन यहां से और भी बन सकता है कि how old was Sarojini Naidu at the time of her death, तो आपको उसका आंसर 70 ईयर्स देना है। तो कुछ पॉइंट्स यहाँ से इंपॉर्टेंट निकल के आए हैं कि कब उनकी डेथ हुई थी, कितनी एज की थी, कहाँ पर हुई थी। ओके, ये सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को याद रखनी है। अब Sarojini Naidu एक पॉलिटिकल पार्टी से भी जुड़ी हुई थी। वो किस पार्टी से जुड़ी हुई थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी का नाम है। ये पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, इसे भी याद रखना है। She was the first Indian women president of Congress. वो कांग्रेस पार्टी की फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जो उसकी प्रेसिडेंट बनाई गई थी, राइट। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स हैं, जैसे कि Sarojini Naidu was the first women governor of a state in free India. जो Sarojini Naidu हैं, जब हमारा भारत आज़ाद हो गया था, जब हमारा भारत जो है फ्री हो गया था, तो उन्हें एक स्टेट की गवर्नर बनाया गया था। And she was the first women governor, और वो पहली ऐसी भारतीय महिला थी जो गवर्नर बनी थी एक स्टेट की। किस स्टेट की? उत्तर प्रदेश की। और कब बनाया गया था उन्हें? 15 अगस्त 1947 को ही गवर्नर बना दिया गया था उत्तर प्रदेश का, और 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक वो उत्तर प्रदेश की गवर्नर रही थी। इसके अलावा Sarojini Naidu के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क हैं, जैसे कि द गोल्डन थ्रेशोल्ड जो 1905 में आया था, इसके अलावा द बर्ड ऑफ टाइम जो 1912 में आया था, और The broken wing जो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं, it was published in 1917, 1917 में इसको पब्लिश कराया गया था। एक और Broken wing के नाम से एक प्ले है जो अमेरिकन प्ले है और उसको चार्ल्स गोडार्ड ने लिखा था। ये चीज़ याद रखना, जो हम डिस्कस करेंगे वो पोएम को डिस्कस करेंगे, लेकिन Broken Wing के नाम से एक प्ले भी है। इसके अलावा जो Sarojini Naidu हैं उन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता था, मतलब भारत की बुलबुल के नाम से भी ये जानी जाती थी।
और जो लास्ट पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन कर ली कर लीजिएगा। Edmund Gosse called her the most accomplished living poet in India in 1919। देखिए ये क्वेश्चन आपसे दो या तीन तरह से पूछा जा सकता है एग्जाम में कि जो Sarojini Naidu हैं उन्हें किसने the most accomplished living poet in India कहा था, तो आपको आंसर देना है एडमंड गोस, ठीक है। या फिर ये क्वेश्चन बदल के आपसे पूछा जा सकता है कि किसे एडमंड गोस ने the most accomplished living poet in India कहा था, तो इसका आंसर Sarojini Naidu होगा। तो आप लोग इस तरह से अपने क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर लें, ये आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। देखिए अब मैं आप लोगों को इसका टाइटल समझा देता हूं। जैसे कि इसका टाइटल है The broken wing, और ये पोएम जो पब्लिश हुई थी 1917 में हुई थी, राइट। उस समय पर हमारा जो देश है आज़ाद नहीं था, उस समय पर लोग आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ने की तैयारी कर रहे थे। मतलब उनके अंदर एक ऐसी विचारधारा आ चुकी थी कि वो अपनी आज़ादी के लिए लड़ने के लिए भी तैयार थे। तो हर एक भारतीय जो जिस काम में सक्षम था वो अपना कंट्रीब्यूशन दे रहा था। उसी तरह से जो ऑथर थे, जो ऑथर्स थे, पोएट्स थे, राइटर्स थे, वो भी अपनी राइटिंग के थ्रू लोगों को इंस्पायर कर रहे थे, उनकी थॉट को मजबूत बना रहे थे कि वो फ्रीडम के लिए लड़ाई करें। तो जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसने क्या किया, उसने जो राइटर्स हैं, ऑथर्स हैं, पोएट्स हैं, उनको ये बोल दिया कि तुम अभी कोई भी चीज़ रिलेटेड टू फ्रीडम नहीं लिखोगे। तो इस तरह से जो राइटर्स थे उनके पंख काट दिए गए थे। तो Sarojini Naidu ने इसीलिए ये Broken Wing इस पोएम का टाइटल दिया है। अब ये पोएम जो है वो 16 लाइंस की पोएम है और दो पार्टों भाग में बांटी गई है। आठ लाइन का जो भाग है पहला वो क्वेश्चन भाग है और दूसरी आठ लाइन जो है वो आपकी आंसर पार्ट है, राइट। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन पार्ट को। देखिए आप लोगों के सामने एक बर्ड है जो एक घायल बर्ड है, उसका जो पर है वो टूटा हुआ है या फिर पूरी तरह से जख्मी हो चुका है वो पर उसका, लेकिन उसने अपना विचार जो है अभी उड़ने का जो थॉट है वो अपनी स्ट्रोंग बनाई हुई है कि वो अभी उड़ सकती है। तो ऐसी चीजें ही हमें फ्रीडम को लेकर इस पोएम के अंदर जानने के लिए मिलेंगी। तो शुरू करते हैं इस पोएम को। The great dawn breaks, the mournful night is past, from her deep age long sleep she wakes at last. यहां पर कहा गया है कि जो दुख भरी रात है वो बीत चुकी है, वो पास हो चुकी है, बीत चुकी है और एक महान सुबह का उदय हो चुका है। डॉन का मतलब होता है तड़के का समय या फिर जो भोर का समय होता है उसको हम डॉन कहते हैं। तो जो दुख भरी रात है वो बीत चुकी है और एक महान सुबह का उदय हो चुका है। From her deep age long sleep she wakes at last. बहुत लंबी समय की नींद के बाद, बहुत लंबी समय की गहरी नींद के बाद सी, सी यहाँ पर कहा गया है इंडिया को, भारत के लोगों को यहाँ पर सी कहा गया है कि बहुत लंबी समय की नींद के बाद भारत के लोग जो हैं वो जाग चुके हैं। अब मैं दूसरे शब्दों में इन दो लाइनों का आप लोगों को मतलब बता देता हूँ।
कि जो लोग बहुत लंबे समय से अपनी जिंदगी गुलामी वाली जिंदगी जीते हुए आ रहे हैं, अब वो जाग चुके हैं और अब उन्हें अपनी जिंदगी कैसी बनानी है, आज़ाद बनानी है, अपने देश को आज़ाद कराना है अंग्रेजों से, राइट। तो इन दो लाइनों का मतलब ये है। अब बढ़ते हैं अगली दो लाइनों की तरफ। Sweet and long slumbering buds of gladness of fresh lips to the returning winds of hope. देखिए यहाँ पर कहा गया स्लम्बरिंग का मतलब होता है झपकी लेना, और ये झपकी कैसी थी, लॉन्ग झपकी थी। मतलब जो भारत के लोग थे वो बहुत लंबे समय से गुलामी की ज़िंदगी जीते हुए आ रहे थे, लेकिन अब उनके मन में भी जो फ्रीडम की कलियां हैं वो खिल चुकी हैं। बड्स का मतलब होता है कलियां, और ग्लैडनेस का मतलब है खुशी से भरी हुई, जो ओप का मतलब है खिलना। जो फ्रीडम की जो खुशियों से भरी हुई कलियां हैं उन सभी लोगों के मन में खिल चुकी हैं। Fresh lips to the returning winds of hope. Winds of hope का मतलब है होप ऑफ फ्रीडम, यानी कि जो लोगों के अंदर सोच है, स्वतंत्रता की सोच है, फ्रीडम की जो सोच है वो आ चुकी है। किनके मन में? जो फ्रेश लिप्स हैं। फ्रेश लिप्स कौन है? जो यूथ हैं, जो भारत की यूथ है वो भी अब अपने देश को आज़ाद कराना चाहती है, या फिर जो लोग अब तक ये डिसाइड कर चुके थे भाई उन्हें तो अपनी ज़िंदगी अब गुलामी में ही जीनी है, अब उनके मन में भी ऐसा आ चुका है कि वो भी अपना देश आज़ाद कराना चाहते हैं। Our eager hearts renew their radiant flight toward the glory renascent light. Our eager hearts, जो हमारे दिल हैं वो बड़े ही उत्सुक हैं। किस चीज़ के लिए उत्सुक हैं? जो हमारी ज़िंदगी होगी फ्रीडम वाली, आज़ादी वाली, जो अब हमें आज़ादी मिल जाएगी उसकी, उस ज़िंदगी को जीने के लिए बड़े ही उत्सुक हैं। रेडिएंट का मतलब होता है उज्जवल, और फ्लाइट का मतलब है उड़ान। और ऐसी जो उज्जवल वाली ज़िंदगी है वो हम कब जी सकते हैं? वो जी सकते हैं हम अपनी फ्रीडम के बाद ही। Toward the glory, towards the glory का मतलब है कि किसके लिए वो अपना जो ईगर हार्ट है वो किसके लिए है? उस सम्मान के लिए है जो सम्मान उन्हें आज़ादी के बाद मिलेगा। Life and our land awaits their destined spring, song bird why dost thou bear a broken wing. देखिए हमारी ज़िंदगी ने और हमारी धरती माँ ने, जो भारत माँ है, हमारी ज़िंदगी, हमारी लाइफ ने और धरती माँ ने बहुत लंबे समय तक इस दिन का इंतजार कर किया था कि लोगों के मन में ये स्प्रिंग आ जाए। स्प्रिंग यहाँ पर दो, जो होप ऑफ फ्रीडम है वो लोगों के मन में आ जाए, लोग अपनी स्वतंत्रता के बारे में, इस गुलामी वाली ज़िंदगी को छोड़ने के बारे में सोचने लगे। तो लोगों के मन में ये स्प्रिंग, अब बसंत आ चुकी है। सॉन्ग बर्ड, एक गाने वाले पक्षी, why dost thou bear a broken wing, ए गाने वाले पक्षी के, तो क्यों तुम अपने इन टूटे हुए परों का जो वेट है, वजन है, उनको क्यों झेल रहे हो, क्यों उनसे, अ, पीड़ित हो। तो ये आगे वाली आठ लाइनों में इसी बात का आंसर आप लोगों को मिलेगा। Shall spring that wakes mine ancient land again, call to my wild and suffering heart in vain. यहाँ पर वो बर्ड जिसके पंख टूटे हुए हैं वो कहता है कि जिस स्प्रिंग ने, जिस होप ऑफ फ्रीडम ने मेरे देश के सोए हुए लोगों को जो है एंशिएंट लैंड जो है, मतलब जो पुरानी पुरानी जो लैंड है, पुराने धरती पे जो लोग रह रहे थे उनको भी अपनी नींद से जगा दिया है, जिस आज़ादी की सोच ने उन सोए हुए लोगों को भी जगा दिया है, तो क्या उस आज़ादी को मेरे इन टूटे हुए परों से भी कुछ मदद चाहिए? क्योंकि देखिए जो बर्ड है, जो पक्षी है, उसके जो पंख वो टूट चुके हैं, लेकिन उसने अपना करेज नहीं छोड़ा है, वो अपना कंट्रीब्यूशन भी देने के लिए तैयार है इस स्प्रिंग के लिए, इस होप ऑफ फ्रीडम के लिए। इन दो लाइनों को आप अच्छे से समझिएगा, ये दो लाइन इस पोएम से थोड़ी सी हटके हैं, जैसे कि o'er fate's blind arrow still the pulsing note of my far reaching frail unconquered throat. देखिए 1917 के टाइम पर जब हमारा देश जो है गुलाम था, तो उस समय पर हमारा जो फेट है, हमारा जो भाग्य है वो कैसा होगा, हमें कोई भी चीज़ अपनी ज़रूरत के हिसाब से नहीं मिलती थी, बिल्कुल भी नहीं मिलती थी। और जो अंग्रेज़ लोग थे, पल्सिंग नोट का मतलब है जिनके अंदर कुछ करने की क्षमता होती है, जो अपना कोई भी काम बड़े ही अच्छे तरीके से, मैनेजमेंट तरीके से चला लेते हैं, उसको हम पल्सिंग नोट कह सकते हैं। पल्सिंग नोट यहाँ पर एक चीज़ और भी कहा जा सकता है कि कोई भी चीज़ हम स्ट्रॉन्ग वे में करें या फिर रेगुलर मूवमेंट पे उसे करते रहें। तो अंग्रेज, अंग्रेज जो थे वो हमारे साथ एक ऐसा व्यवहार करते थे जिससे हमारे अंदर कोई भी थॉट ऑफ फ्रीडम ना आ सके, जो हम गुलाम ही बने रहें, कोई भी ऐसा विचार हमारे मन में ना आए जो हमारी आज़ादी से जुड़ा हुआ हो। ओ फार रीचिंग, फार रीचिंग का देखिए यहाँ पर मतलब होता है जो भी हमारी रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ी हुई चीजें थी उनको भी उन्होंने हमसे क्या कर दिया था, दूर कर दिया था, जिसकी वजह से हम लोग क्या हो गए थे, कमजोर हो गए थे, अनहेल्दी हो गए थे। जो चीज़ें अंग्रेजों ने हमारे साथ की, हमारी, अ, हमें गुलाम बनाने के लिए, लेकिन वो एक चीज़ हमारे साथ कभी नहीं कर, कर पाए कि हमारी जो वॉइस है वो हमेशा अनकंकर्ड रही, उसको वो कभी नहीं दबा पाए, उसको वो कभी भी नहीं जीत पाए। ओके, अब इन चार लाइनों में आप लोगों को बहुत ही अच्छा मैसेज यहां पर एक मिलेगा। देखिए यहां पर कहा गया है, o'er a weak bleeding pinion daunt or tire my flight to the high realism of my desire. Behold, I rise to meet the destined spring and scale the stars upon my broken wing. यहाँ पर कहा गया है, देखिए जो बर्ड जिसके पक्षी के जो पर टूटे हुए हैं, उसके जो पर हैं, पीनियन मतलब जो उसके पर जो घायल हैं पक्षी के, वो और वो ब्लीड कर रहे हैं, उनमें से खून निकल रहा है, ठीक है। पूरी तरह से जो पक्षी है वो घायल है, लेकिन उसे फिर भी डोंट, डोंट का मतलब है यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह की चिंता नहीं होना, कोई कितना भी बड़ा डिफिकल्ट काम हो उसके लिए बिल्कुल भी नहीं सोचना। तो ये जो पक्षी है उसको किसी बात की चिंता नहीं है, उसके पर घायल हैं या कट चुके हैं उसको इस बात से कोई मतलब नहीं है। वो रेडी है किस चीज़ के लिए, फ्लाइट के लिए, मतलब उड़ने के लिए रेडी है और ऊंचाई तक उड़ने के लिए रेडी है, जितनी ऊंचाई तक उसकी डिजायर है। अब वो कहेगा कितनी ऊंचाई तक उसकी डिजायर है वो बताएगा। बिहोल्ड, अब वो पक्षी कहता है behold I rise to meet the destined spring. वो कहता है कि देखो मैं उस आज़ादी, जो आज़ादी की सोच हम लोग लेकर चल रहे हैं, मैं उस आज़ादी के लिए उठ खड़ा हो गया हूं, मैं उस आज़ादी के लिए उठ खड़ा हो गया हूं। And scale the stars upon my broken wing, और मैं नापने के लिए तैयार हूं, इतनी ऊंचाई तक उड़ने के लिए तैयार हूं जहां पर स्टार होते हैं, और उतनी ऊंचाई पर जाकर उनको स्केल करने के लिए, मतलब उनकी दूरी को नापने के लिए भी तैयार हूं कि कहां तक स्टार जो हैं निकले हुए हैं। चाहे मेरे पंख टूटे हुए हैं तब भी मेरा हौसला टूटा हुआ नहीं है। तो ये मैसेज इन चार लाइनों में हमें मिलता है कि अगर 1917 के टाइम पर जब हमारा देश आज़ाद नहीं था तो हमारे पास हथियार नहीं थे, हमारे पास मैनेजमेंट की भी कमी थी उस टाइम पर, लेकिन हम लोगों ने अपनी जो थॉट ऑफ फ्रीडम है उसको नहीं छोड़ा था, उस विचारधारा के साथ हमने काम किया और 15 अगस्त 1947 तक हमें पूरी तरह से आज़ादी मिल गई थी। आई होप ये पोएम आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आई है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।